Hello everyone, my name is amolmore and welcome to our channel Solutions by amolmore. तो आज हम JEE quiz number 5 का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो इसके बहुत सारे मेथड्स हो सकते हैं, बट जो मेथड मैं दिखाने वाला हूं वो आपको ऐसे स्टैंडर्ड क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट सॉल्व करने में बहुत ज्यादा मददगार रहेगी, इसलिए मैं इसकी बहुत ही ज्यादा स्टैंडर्ड मेथड दिखाने वाला हूं, तो इसे बहुत ही अच्छी तरह से समझ लीजिएगा। तो radius of the circle touching the line at one comma three, इसका मतलब एक सर्कल है जो x plus y plus four को टच कर रहा है वन कॉमा थ्री पे। इसका मतलब आपको एक लाइन बनानी पड़ेगी। तो मैं क्या करता हूं, एक लाइन बना देता हूं और ये लाइन हम बना दे, एक सेकेंड ना, हाँ, ये लाइन हम बना देते हैं ऐसे, let me से ये लाइन मैंने बना दी। ये सपोज आपकी x plus y equal to four वाली लाइन है और ये इसको टच कर रही है वन कॉमा थ्री पे। तो देखो ऐसे बहुत सारे सर्कल बन सकते हैं ना जो वन कॉमा थ्री पे अपनी लाइन को टच कर रहे हैं। मैं एक एग्जांपल दिखा देता हूं आपको ताकि आपको लॉजिक क्लियर हो जाए। तो आपने अगर मेरा फैमिली ऑफ सर्कल्स वाला वीडियो देखा है तो ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत ही अच्छी तरह से समझेगा। तो ये एक सर्कल हो सकता है, राइट, और मैं बहुत सारे सर्कल बना सकता हूं। बस देखना है, ये देखो ये और एक सर्कल बना दिया। तो ऐसे मैं बहुत सारे सर्कल बना सकता हूं। मैं और एक सर्कल बना देता हूं ताकि आपका कॉन्सेप्ट एकदम क्रिस्टल रहे, ठीक है। और एक सर्कल बना दिया तो आपको अभी समझ ही गया रहेगा कि ऐसे इन्फिनिट सर्कल्स बन सकते हैं जो मेरी line x plus y equal to four को, मतलब इसको मैं एक्चुअली स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख ही देता हूं, x plus y minus four equal to zero को वन कॉमा थ्री पे टच करे, because one comma three तो लाइन पे ही है। तो इन सारे सर्कल्स का ये देखो x one comma y one बोल दो, इन सारे सर्कल्स का एक इक्वेशन आता है जिसे सिस्टम ऑफ सर्कल्स कहते हैं, जिसे हम x minus x one the whole square plus y minus y one the whole square plus lambda times ये वाली इक्वेशन को a x plus b y plus c equal to zero कहते हैं, जो उसको टेंजेंट होती है। Lambda plus a x plus b y plus c equals zero कहते हैं। ये हो गई अपनी सिस्टम ऑफ सर्कल्स, मतलब फैमिली ऑफ सर्कल्स। तो ये लाल, नीला, काला सारे के सारे सर्कल्स इसमें इंक्लूडेड रहेंगे। ये अगर आपको पता है तो आपकी लाइफ बड़ी आसान हो जाएगी। तो देखते हैं अपना आंसर क्या आएगा। X minus one the whole square plus y minus three the whole square plus lambda times क्या हो जाएगा, लैम्डा टाइम्स हो जाएगा x plus y minus four equal to zero. तो इससे अपना काम है ना बहुत ज्यादा आसान हो जाता है। क्यों आसान हो जाता है? Because एक ही अननोन है ना, लैम्डा, that is why. इसको मैं थोड़ा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख देता हूं आपके लिए, x square minus two x plus one Y square minus six y plus nine and lambda times x plus lambda times y minus four lambda equal zero. ये आप डायरेक्टली भी लिख सकते हो इसका लास्ट स्टेप, बट मैं सबको समझे इसलिए इसके मिडल स्टेप्स भी दिखा रहा हूँ। अदरवाइज देखो एग्जाम में तो मैं इसका और आप भी इसका लास्ट स्टेप ही लिखेंगे स्टैंडर्ड फॉर्म वाला। एक्स स्क्वायर और फिर प्लस लिया, minus two plus lambda x आया boss, plus minus six plus lambda y आया, ओके, और ये वन प्लस नाइन टेन हो गया और टेन माइनस फोर लैम्डा आ गया। इस तरह से हमने स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख दिया। इसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ कंपेयर कर दीजिएगा। वेरी सॉरी, मैं हमेशा की तरह यहाँ वाई स्क्वायर लिखना भूल गया। X square plus y square plus two g x, यहाँ पे मैं इसको जी वन बोल देता हूं, plus two f one y plus c one equal to zero. ऐसे मैंने इसको कंपेयर किया स्टैंडर्ड फॉर्म के साथ। तो आप देख ही पा रहे हैं कि टू जी वन का वैल्यू क्या आएगा, minus two plus lambda, two f one का वैल्यू क्या आएगा, माइनस सिक्स प्लस लैम्डा, और सी वन का वैल्यू क्या आएगा, टेन माइनस फोर लैम्डा। तो मैं एक काम करता हूं, ये सारी वैल्यूज है ना अगले पेज पे लिख देता हूं। तो आपकी जो टू जी वन की वैल्यू है वो कितनी आएगी, माइनस टू प्लस लैम्डा। आपकी जो टू एफ वन की वैल्यू है वो कितनी आएगी, माइनस सिक्स प्लस लैम्डा, और आपकी सी वन की वैल्यू जो है वो टेन माइनस फोर लैम्डा आएगी। तो आपका जी वन तो आ गया minus two plus lambda by two. ये भी मैं आपको समझने के लिए पूरा स्टेप दिखा रहा हूं, ठीक है, अदरवाइज ये सब लिखने की थोड़ी जे डबल ई में जरूरत होती है। Minus six plus lambda by two and C one आएगा टेन माइनस फोर लैम्डा। तो इस तरीके से आपका G one F one C one आ गया। अभी आपको समझा ही रहेगा कि मैंने G one F one C one क्यों लिया है। तो एक बार क्वेश्चन वापस पढ़ लेते हैं, मैंने आधे में ही छोड़ा था question. Circle touching the line at the point, तो ये हो गया फैमिली ऑफ सर्कल्स, एफओसी हो गया। उसकी हमें रेडियस ढूंढनी है, ठीक है, हम लैम्डा ढूंढ लेंगे। उसके लिए कुछ तो कंडीशन दिया रहेगा ना boss. Intersecting the circle this x square plus y square equal to four orthogonally. Orthogonally का मतलब परपेंडिकुलर, मतलब उनके बीच में एंगल ऑफ इंटरसेक्शन होता है 90 डिग्री। तो एक बार मैं x square plus y square equal to nine four भी लिख देता हूं। तो x square plus y square plus zero x plus zero y minus four equal to zero. ये तो आपको समझ ही गया रहेगा मैंने क्यों किया, ताकि स्टैंडर्ड फॉर्म में मुझे जी टू जीरो मिले, एफ टू जीरो मिले और आपका सी टू बहुत प्यारा माइनस फोर मिले। अभी ये दोनों सर्कल्स एक दूसरे को ऑर्थोगोनली इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो आपको तो कंडीशन पता ही रहेगा, two g one g two plus two f one f two equals c one plus c two. बड़े ही प्यारी सी और अच्छी सी ऐसी इक्वेशन है ये। ये किसके लिए है? Circles intersecting each other orthogonally. और मजाक की बात देखो, जी वन इंटू जी टू अंडा, F one into F two अंडा, समझ रहे हो बात को। सी वन आया टेन माइनस फोर लैम्डा और सी टू आया माइनस फोर। इस तरीके से आपका सिक्स माइनस फोर लैम्डा आ ही गया जीरो, तो सिक्स आ गया फोर लैम्डा और लैम्डा आ गया सिक्स बाय फोर, जिसको हम थ्री बाय टू भी लिख सकते हैं। इस तरह से आपका लैम्डा थ्री बाय टू आ गया। तो इसका मतलब आपको जी वन मिल गया और पानी मिल गया, एफ वन मिल गया और सी वन मिल गया, आपका काम ही हो गया। खाली आपको क्या करना है, इधर वैल्यूज पुट अप करनी है। तो मैं एक बार वैल्यूज पुट अप कर देता हूं। तो जी वन था minus two plus lambda by two, F one था minus six plus lambda by two, मैं खाली वैल्यूज पुट अप कर रहा हूं और कुछ नहीं कर रहा। और सी वन था ten minus four into lambda, सही है। ये सब सॉल्व करने के बाद अपने को जी वन कितना मिल रहा है, minus four plus three minus one और टू टू जा फोर। एफ वन कितना मिल रहा है, minus twelve plus three minus nine और टू टू जा फोर। और सी वन तो बड़ा ही प्यारा सा टू टू जा और टू थ्री सिक्स और सी वन फोर मिल रहा है। तो इस तरह से G one F one C one आ गया। और रेडियस तो अपने को पता ही है, G one square R one का value F one square minus C one होता है। तो इस तरीके से जी वन स्क्वायर आएगा one by sixteen, F one square आएगा एटी वन बाई सिक्सटीन और माइनस सी वन आएगा चौका। तो ये वाला पार्ट आपका हो जाएगा एटी टू माइनस सिक्सटी फोर आ रहा है डिवाइड बाय सिक्सटीन। तो ये हो रहा है रूट एटीन ऊपर बच रहा है और नीचे बच रहा है चौका, और रूट एटीन का वैल्यू पूरी दुनिया को पता है थ्री रूट टू होता है डिवाइड बाय फोर। इसका मतलब जो अपने को सर्कल दिया था वो फैमिली ऑफ सर्कल्स में से एक स्पेशल सर्कल रहेगा। Let me से वो ये वाला सर्कल है, रेड वाला, जिसका रेडियस कितना है boss, three root two by चौका है, ठीक है। तो इस तरह से थ्री रूट टू बाय चौके वाला सर्कल फैमिली ऑफ सर्कल्स में से सिलेक्ट हो गया। तो देखते हैं करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो करेक्ट ऑप्शन मैच कर रहा है ऑप्शन ए, जो कि अपना करेक्ट आंसर है। तो इसी तरह से जे डबल ई quiz वाले सारे क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कीजिए, आपके बहुत सारे इंपॉर्टेंट से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। और JEE Quiz 6 को भी ऐसे ही प्रतिसाद दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। This is amolmore saying bye bye to you. और वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Bye bye everyone.